नवस्कार आप देख रहे हैं मनी गुरू मैं हूँ स्वाती रायना बस बीते शुक्रवार को ही बाजार एक नई उचाई पर पहुँचा और उसके साथ ही निवेशकों के मन में कई सवाल उठने लगे एक्साइटमेंट होने लगी और थोड़ी बहुत अनिश्टिता भी बनी रही कि आखिरकार बाजार की इस बढ़त में क्या किया जाए अब ऐसे में कई जो निवेशकों होते हैं अपने पोर्टफोलियो में बहुत सारे बदलाव करने लगते हैं एक्विटीज में निवेश करने लगते हैं कई लोग जादा मुनाफ़ा कमाने के चकर में कुछ गलतियां कर बैठते हैं इसलिए बाजार के उचाई में निवेशकों को क्या करना चाहिए आज मनी गुरू में हम यही जानेंगे वही साथ में ये भी कि बाजार में उचाय के बाद गिरावट भीक आती है तो ऐसे में भी निवेशकों को किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और इन तमाम मुद्दों पर चरचा करने के लिए हमारे साथ बहुती खास महमान आज मौजूद है हमारे साथ है फिरोज अजीज डेपडी सीओ आनंद राठी प्राइवेट वेल्थ फिरोज आपका बहुत स्वागत है मानी गुरू के आज के इस स्पेशल एपिसोड में बाजार रिकॉर्ड हाइपर डेफिनिटली हर किसी में खुशी का महौल लेकिन सबसे इंपॉर्टन बात निवेशक जो होते हैं वो आखिरकार उनके माइन में क्या चीज़े चल रही होती है जब बाजार अच्छा प्रदर्शन कर रहा होता है कि SIP करे कैसे करे मोटा मुनाफ़ा कैसे कमाए और ऐसे में कर जाते हैं कई गलतिया तो सबसे पहले आप बताइए जब बाजार हाई पर पहुँचता है तो निवेशकों के मन में क्या चलता है देखे आई धिंक जहां तक की इन्वेस्टर का बहेवियर का सवाल है यह देखा गया है कि जब माकेट अच्छी होती है तो लोगों को जो ग्रीड है वो टेक ओवर करती है जो इमोशन जो जजजबात होते है उसमें एक ग्रीड सिया होती है और लोग इन्वेस्ट करना चा के निवेश अपना बंद करते हैं सिस्टेमाइलिक इन्वेस्टमेंट प्लाइन्स जो भी अनलाइज की है हमने अब तक रिसरच की थी एक तो जब भी मार्केट गिरती है तो मैक्सिमम एसाईपी स्टॉपइज होती है जो की गलत समय होता है इन फाक्ट एक निवेशक को अ ऐसे समय में डेफिनिटली एक निवेशक के जजबात थोड़े जाक जाते हैं और वो गलत निर्ने लेने की काफी संभावना होती है उनकी तो बिहेवियर आपने बताया कि आखिरकार जो निवेशक होते हैं ऐसे में क्या करते हैं और इस तेजी में या फिर कई बार तेजी गिरावट में अब निवेशक के सोचते हैं कि खरीदारी का मौका है या क्या करें तो गिरावट में बिहेवर कैसे चेंज होता है निवेशकों का जब गिरावट होती है तो एक इनसान को अपने जो निवेश के जो रकम है उसमें अगर नुकसान या घाटा दिखता है तो वो ज़ादा तर अपना निवेश बंद कर देते हैं ये सबसे बड़ी गलती होती है निवेश की इन्वेस्टमेंट की क्योंकि अगर वो गोल के हिसाब से चलें तो उनको अपना निवेश बंद नहीं करना होता है ये देखा गया है अगर हम देखें वर्स्ट मॉन्स फर एक्जामपल फेबुरी टूज़न सिक्टीन बजट के ब बिहेवियर है जब भी मारकेट नीचे होती है तो रिडेम्शन्स करते है जो की गलत नर गलत रन नीती होगी इनफाक्ट नीचे होती है तो आपको ज़्यादा निवेश करना है जैसे आपको अगर शॉपिंग मॉल में डिसकाउंट होता है तो आप ज़्यादा खरीदारी क करनी है ओके तो ये जब बाजार में तेजी है या बाजार में गिरावट निवेशकों को अपने दिमाग में क्या रखना चाहिए ये हम आपको बता रहे हैं लेकिन इस बीच हमारे साथ कुछ कॉलर्स भी है उनसे भी बात कर लेते हैं चलिए मुकेश जी का इमेल सबसे पह कर रहे हैं लक्ष हासिल करने के लिए किन फंड्स में इन्हें निवेश करने की और जरूरत है इनके लक्ष है बच्चे की पढ़ाई के लिए 15 साल में 50 लाख रुपए और रेटायमेंट के लिए 25 साल में इन्हें 1 करोड की रकम चाहिए तो मुकेश जी को स्वाती 2,000 रुपए महिने से इनका जो लक्ष है वो पूरे होने की संभावना कम है इनको 10,000 रुपए पर मन्त का इन्वेस्टमेंट की जरूरत होगी अपने दोनों लक्ष पूरा करने के लिए मुकेश जी जैसे आपकी आई बड़े वैसे ही आपको अपने इन्वेस्टमेंट को इनक्रीज करना है और ये देखना है कि आप अपने रहा पे डटे रहें ताकि दो लॉंग टर्म लक्ष जो हैं 25 साल और 15 साल बच्चे की पढ़ाई और रिटायमेंट के लिए जो आप इ SBI multi-cap में इन्वेस्ट कर रहें उसको बरकरार रखें वो अच्छा fund है उसमें एक fund manager ना होके बहुत सारे analyst जो हैं वो अपने-पने sector के stock select करते हैं तो बहुत सारे analyst का इस fund में उनकी काबिलियत इखटी करके ये fund manage कया जा रहा है SBI के द्वारा तो अच्छा scheme है उसमें बने रहें large cap में आप दो एक scheme add कर सकते हैं Mirai Asset India Opportunity Scheme mid cap category में HDFC mid cap opportunities अगर आप add करेंगे अपने नए निवेश के लिए मुकेश जी all the best आपके जो लक्षिय हैं पूरे होने की संभावना अच्छी हो जाएगा चले मुकेश जी को तो अपने इस नए निवेश के लिए शुरुवात में ही हमारे expert फिरोज से राय मिल गई है और उनकी तरफ से हमाई तरफ से आपको all the very best अपने निवेश के लिए आगे बढ़ते हैं एक और caller इस वक्त हमारे साथ हैं राकेश जी हमारे साथ हर्याना से ह अपने सवाल भेजा है हमें और बैंकर हैं आप और निवेश करना चाहते हैं सरा बताइए थोड़ा और क्या आपके गोल्स हैं जिसके तहट आप ये निवेश की शुरुवात करना चाहते हैं हैं मेरा इंवेश में पोर्फोलियो का प्लान है अगले दश साल के लिए और रूपीज शिक थाउजन इन एप्रीज पोसेंगे पीजिए वोल इन आपकेश वन इन एज पारे अज आपकेश और एंज अज देखा आज हैं खेंव माई पर अज जित आफ संधित में इक्वि कैटिगरी का फंड आपने चूज किया है कि किसी और एक्सपर्ट की राहे लेकर अच्छा तो और इस पर शुभारम से पहले आप जानना चाहते हैं हमारे एक्सपर्ट से कि क्या करें लार्ज कैप और एक मिट कैप का फंड इन्होंने चूज किया है फिरोज जिसमें ये तीन-तीन हजार उपए के SIB करना चाहते हैं दस साल इनका होराइजन है इसमें निवेश करने का और रिस्क अपटाइट भी कहते हैं इनका मीडियम है तो बताएए ये फंड जो इन्होंने चूज किये हैं सही है या किसी और फंड के आप इनको सला देंगे इन्होंने जो फंड चूज किये हैं दोनों ही अच्छे फंड है SBI Blue Chip Fund, Sohani जो फंड मैनेजर हैं वो मैनेज करती हैं लाच कैप स्कीम में है सही के ट्रांस्फरमेशन के बाद भी इस स्कीम में राकिश जी कोई बदलाव नहीं आया है SBI Blue Chip's objective has been kept intact, point one HDFC Mid Cap Opportunities भी अच्छा स्कीम है, चिराक सेतलवार जो हैं फंड मैनेजर हैं वो अच्छी तरह मैनेज कर रहे हैं, बहुत अच्छा performance दिया है relative performance BAC Mid Cap को अच्छी तरह इन्होंने बीट किया है तो काफी दोनों अच्छी स्कीम हैं, बट अगर आपको contemplate करना हो तो HDFC के basket में HDFC Small Cap एक छोटा fund होगा again managed by the same fund manager चिराक सेतलवार, उसको भी आप consider कर सकते हैं अगर आप Mid Cap स्कीम में डाल रहे हैं, तो आप वो 3000 रुपे के दो इस से करके 5000 रुपे HDFC Mid Cap Opportunities में डाल सकते हैं, 5000 रुपे HDFC Small Cap में डालेंगे तो आपको पूरी Market Cap का exposure मिल जाएगा, इन तीम स्कीम के जुआरा So, just add one more scheme, HDFC Small Cap, split the HDFC money into two portions and buy these two schemes So, you'll have three SIPs, थोड़ा extra paperwork करना पड़ेगा, but I think it'll be well worth it, Rakesh चलिए, राकेश जी के बाद, एक और कॉलर इस वक्त हमारे साथ है, फिरोज लाइव कॉलर हमारे साथ, गुजराद से जावेज साब है जावेज जी, बहुत स्वागत है आपका money guru में, कैसे हैं आप सर? मैडम, नमस्ते, मैं अच्छा हूँ, बर्या हूँ बिल्कुल सर, बताईए, क्या मदद कर सकता हैं आपकी? मैडम, मैं HIP कहता हूँ, यह जी बिजिनिस को देखे, मैंने किया है जी मैं मैडम, 20,000 रुपे डालता हूँ, 5,000 रुपे ऐसे जाई गली की फंड में जी मैं मैं और मैं एक फंड और लेना चाहता हूँ, जैनरा रुपे को कॉंसा सर इसके लिए मुझे फिरोज चरके सलाइए, बताईए, मैडम, क्या करूँ सर एक और फंड जो आपने का था कौनसा है वो केंडरा रुबे को इमर्जी ओके फंड है ना, उसमें 5,000 रुपे डालना चाहता हूँ, और मोतिलाल उसवाल का फंड में बंद करना चाहता हूँ, अच्छा मोतिलाल उसवाल बंद करके, ठीक है, फिरोज, चार फंड में निवेश है इनका, 20,000 रुपे का टोटल देंगे? जो आप एक्जिट करना चाहते हैं, उसमें फिनैंशल सर्विसेस सेक्टर की अल्मोस्ट 45-47% के एक्सपोजर है, वो थोड़ा हाई, हाई स्क्यूट सेक्टर एक्सपोजर माना जाएगा, तो आई तिंग कि जो आपका एक्जिट का निरने है, वो भी मैं आपको एंडॉस क करूँगा, आपका जो री इंवेस्टमेंट कैनरा रेबेकों में हैं, उसको भी सजेस्ट करूँगा, बट रहा सवाल जो आप अल्रेडी इखटा कर चुके हैं, मोतिलाल उस सवाल में, वो यूनिट्स को भी आप कैनरा रेबेकों में मूव करेंगे, तो बहतर होगा, ना क कि सिर्फ आपके फ्यूचर किस्टों को आप मूव करें, अल्रेडी जो पैसे अक्यूमलेट हो चुके हैं, उसको भी मूव करने की आप कोशिश कर सकते हैं, एक और कॉलर लेते हैं, गाजयबाद से छेदीलाल जी हमारे साथ है, सर बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में, कैसे हैं आप से? फाइनेंसियल प्लानर को बुलाया, और फाइनेंसियल प्लानर ने मुझे इंट्रोड्यूस किया कि मीच्वल फंड क्या होता है, बहुत भड़िया से, अब क्या प्लान है अब आपका? मैंने 25,000 उपहे मैं यसाइपी करता हूँ, यह दोनों बैलेंस फंड थे, एक यजदी अप्ती बैलेंस फंड था, और एक जो है आदित बिल्ला का 96 था बैलेंस फंड, जो के हाइबरिड फंड हो गये हैं, हाँ, हाँ, हाइबरिड फंड हो गये हैं, और मेरा लच्छ यह है कि मैं करीब साथ साल में, चूंकि मैं 62 यर का हो गया हूँ, मैं 70 साल की उमर तक कम से कम, एक 75 लाग रुपए कमा सको, और एक फाउंडेशन बना सको अपने गाउं में उन बच्चों के लिए जो की गरीब ह हैं, या जो बहुत ब्रिलियंट है, लेकिन गदिबी के होजे से पढ़ नहीं पाते हैं, क्योंकि मैं गाउं से आता हूँ, और अभी गाउं के लिए हमारा तल्ज उतरा नहीं है सर, बहुत बहुत मुबारक बात सबसे पहले आपको, कि आपने बहुत ही नेक इरादे के लिए हमारा ये माध्यम चुना है, और आप रिटाइमन के बाद इस तरीके की सोच रख रहे हैं, बच्चों के लिए एक और्गनाइजेशन खूलना चाहते हैं, उनके पढ़ाई के लिए इसके लिए बहुत बहुत आपको मुबारक बात, रहा सवाल आपके निवेश का, आपके फंड्स का और आप कैसे इस लक्षे को हासिल कर सकते हैं, उस पर आए हम अपने एक स्पोर्ट से आपको दिलवाते हैं, फिरोज सर का पोर्टफोलियो आपके पास भी है, बता करने हैं, जहां तक की इन्वेस्टमेंट बैलन्स कैटेगरी में का सवाल है, क्योंकि जब लॉंग टर्म कैपिटल गेंस नहीं थी, तब उसमें इन्वेस्ट करने की थोड़ी ज़ादा आपको डिविरेंट डिस्रिबिशन टैक्स बचता था, तो मेरे इसाब से जो आप इ क्लास नहीं है, तो आप एक्विटी को सेपरेट रखें और डेट को सेपरेट रखेंगे, तो आपका लक्षे पूरे होने की संभावना काफी बढ़ जाती है, इन दोनों को सेपरेट करने से 1-2% अधिक रिटर्न देखा गया है in the past, तो मैं आपको चार एक्विटी स्कीम स प्राइमा और कैनरा रेबेको अमर्जिंग एक्विटी ये मिट कैप स्कीम होंगी, इसमें आप 10-10,000 रुपे चार में डालिए, तो 40,000 रुपे जो आप इन्वेस्ट करें हों कंस्यूम हो जाएंगे, रहा सवाल डेट का 10,000 रुपे, ICICI regular savings में अगर आप इन्वेस्ट कर जी और चेदी राल जी और आपके जो आपने अपने लिए लक्ष रखा है गाउं में बच्चों की पढ़ाई के लिए जो आप एक संस्थान खोला चाहते हैं उसके लिए आपको all the very best संजे कुमार जी एक और दर्शक हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़े हैं उनसी बाख्त करते हैं संजे जी बहुत स्वागत है आपका सर कैसे हैं जी सर बताईए आपने सवाल भी अपना भेजा था था थोड़ा सा और डीटेल से बताईए क्या लक्ष है आपका अब अच्छा आपने शुरुवात की ही नहीं है फिरोज संजे ने कुछ फंड्स अपने ले चूज की है एबेसल फ्रंड लाइन एक्विटी, मिराय आसेट इंडिया एक्विटी, HDFC, Mid Cap Opportunity इसमें SBI Blue Chip भी है, Franklin India Smaller Companies और SBI Small Cap भी है पहले बार की निवेशक है, 15 साल में 70 लाख रुपए इनका लक्ष है और एक लाख रुपए एक मुष्ट निवेश की भी योजना, 10,000 रुपए के SIP के साथ शुरुवात करना चाहते है इनके पोर्टफोलो के हिसाब से क्या ये जो ये चूस करना चाहते है, फंड्स आपको सही लग रहे हैं? संजे जी के फंड्स अच्छे चूस किये हैं, इनके काफी रिसर्च की है, फंड्स अच्छे चूस किये हैं, एक छोटे बदलाव मैं सजेस्ट कर सकता हूँ ABSL का जो फ्रंट लाइन एक्विटी है, आदित अबिरला का, वो काफी बड़ा हो चुक है, उसी फंड हाउस में ABSL एक्विटी फंड लेंगे, तो मेरे हिसाब से वो थोड़ा ज़ादा रिस्क एजिस्टेड रिटर्न में थोड़ा ज़ादा बहतर होगा, फ्रंट लाइन SBI Small Cap के बदली, आप HDFC Small Cap जरूर यूज़ कर सकते हैं, बाकी पांच फंड, बाकी चार फंड जो आपने सजेस्ट कियें, उसमें आप बिलकुल निवेश टालू कर सकते हैं, बेटर लेट देन नेवर, संजे जी जल्दी से आप स्टार्ट कीजे, म्यूच्वल फंड का जरि में बताइए सर, क्या सवाल आप तक, बताइए, मैं मैं गंगन अगर से बात कर रहा हूं, और मैं मैं अभी तीन पंड में इन्वेश्टमेंट कर रहा हूं अपनी, एक कॉटक सेलेक्ट फोकस फंड डारेक्ट प्लान ग्रोफ, 2000 और फंदरा सौर पे मेरे हैचलिए पसी और फिर मैंने अब मैं वो सेभी के जो रूस है तो उसके पारिंग वो मर्तिकरी उनकी चेंज हो गई, तो मैं यह जान नजा रहा था, मुझे एक लाट क्या पोर ले लेना चाहिए, या फिर यह ठीक रहेगा, टोटल कितना निवेश है आपका, साड़े-4,000 रुपै का, मै अब का बार में 15,02 हजार उसमें 35 कर लेता हूं, अच्छा, कब तक निवेश कर लेना चाहते हैं, मैम यह 20 यह का गॉल है मेरा, 22 भी हो, 2022 यह तक इस इन वेस्टर हूंगा में इसमें, हां, तो यह 20 साल के लिए जो आपने निवेश की सोची है, किस लक्षर के तहत, मैम यह बेस्ट ले तो रेटायरमेंट के लिए है, यह गॉल मेरा, और मैं एक सवाल और सा मेरा, मैं 25,000 एटी डेसी हाइब्री एकुल्टी फंड में लगाना चाह रहा था, लंसम, जो पहले एटी डेसी बैलंस फंड हुआ गरता था, मैं यह जाना चाह रहा था, कि यह फंड अब वैसा ही रिस्पॉंस देगा या फिर मैं कोई और फंड चूज करूँ ठीक है, बीस साल के बार रेटायमेंट के लिए आपको कॉर्पस चाहिए, हर्ष, कितने तक का कॉर्पस यह भी बता दीजिए, मैं टेट पॉने दो करोड लग बग, ठीक है, फिरोज बताईए, इनके फंड का सेलेक्शन, फिर 25,000 रुपए HDFC hybrid equity में डालना चाहते हैं, वो सही रहेगा, और 20 साल के बार रेटायमेंट के लिए, इतना निवेश आपको सही लग रहा है इन तीन फंड में? दीजिए, इन ने जो अमाउंट किया, कहा है, 4,500 पर मंद, और थोड़ा सा, जब भी surplus ज़ादा होती हैं, तो वो ज़ादा इन्वेस्ट करते हैं, हर्च जी, तो मेरे इसाब से ये निवेश, क्योंकि आपके पास 22 साल, 20-22 साल है, तो ये निवेश काफी होगा, डेट से 2 क और और इखटा करने में, that's the good news, हर्च साहब, आप जो schemes की अगर बात करें, आपने जो team schemes का mention किया, KOTAC standard multi-cap, उसकी category change हो चुकी है, अभी standard multi-cap है, पहले large cap category था, बट वो जब large cap category भी था, तो उसमें almost 25-30% mid-cap stocks थे, तो portfolio construct में इतनी तबदीली नहीं आई है, खाली उसकी categorization बदल गई है, तो मेरे हिसाब से आपको scheme large cap add करने की जरूरत नहीं है, because skew इस portfolio का large cap की तरफ ही जुकाव है, so no change required, 0.2 HDFC mid-cap opportunities में जो आप निवेश कर रहे हैं, जो भी आपको extra monthly invest करना हो, HDFC small cap में करें, क्योंकि वो same fund manager है, but fund छोड़ा छोटा है, तो उसमें manage करने में उनको कम दिक्कत आती है, तो HDFC small cap में जो भी आपके ad hoc extra monies हैं उसमें डालिए, reliant small companies को replace करके आप Franklin smaller companies fund में जाईए, जब भी कोई छोटी company का fund खरीदा जाए, तो fund house की processes बड़ी strong होनी जाए, मेरे इसाब से Franklin की process stock selection की बहुत strong है, बहुत institutional driven है, person dependency कम है, तो Franklin smaller companies would be a better choice. Lastly, जो हर्ष आप पूछना चाहते थे, HDFC balance fund जो अब hybrid equity हो चुका है, मैं आपको सला दूँगा कि उससे आप दूर रहें, और जो funds मेंचन किया था, उसी में आप split करें, debt में Franklin dynamic accrual fund अट कर सकते हैं, अपना खुद का balance बनाए, balance fund की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप लंब सम 25,000 इन्वेस्ट करना चाहते हैं. चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और live caller से बात करते हैं, जबलपूर से प्रकाश जी सवक्त हमारे साथ है, प्रकाश जी बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में, बताएए सर क्या जानना चाहेंगे? तीन फंड्स में निवेश कर चुके है? और कब तक करना चाहते हैं, क्या हॉराइजन क्या आपका अवधी कितनी? बीस साल से जानना चाहते हैं, बताएए फिरोज सही लगरे फंड्स इनके आपको? परकाश जी के फंड्स सही है, कोटक का फंड्स सही है, डिस पी जो ब्लैक रॉक का फंड्स है आपका, उसमें थोड़े फंड मैनेजर की बदलाव आई है, CIO नागनाद जो हैं, उन्होंने रिजाइन किया है, काफी अर्जों से थे, और ELSS Equity Link Saving स्कीम जो होता है, उसमें फंड लॉक्ट इन होता है, आपका तीन साल के लिए, तो मेरे इसाब से लॉक्ट इन फंड्स में, आप बड़े एसेट मैनेजमेंट कमपनीज में ही अपना पैसा रखें, छोटी असेट मैनेजमेंट कमपनीज में ना रखें, क्योंकि आपके पास वो ये नहीं होती, शमता नहीं होती कि आप पैसा रिडीम कर पाएं, क्योंकि तीन साल की लॉक्ट इन होती है, तो उसमें आप Reliance Tax Saver स्कीम का प्रयोग कर सकते हैं, अपनी Tax Saving ATC के तहट जो बचानी है, बट ये minor modification है, प्रकाश जी, I think आपका जो 20 साल के उपर का लक्षी है, 6,000 रुपे पर मन्त की SIP में 1.5 करोड रुपया एकटा करना will not be an uphill task at 14% return, तो उसको बरकरा रखें, प्रकाश साब, I think you are on the right path. Okay, market की ऐसी situation में, जिस लेवल पे अभी market है फिरोज, हम जाना चाहेंगे आप निवेशकों को कैसे funds पे निवेश करने की सलहा देंगे? दिखे स्वाती जी, जैसे आपने कहा market, beginning of the show आपने कहा market on the peak है, peak पे है, बट ये जो निफ्टी जो इतनी उपर आई है, वो तीन stocks के चलते वो उपर आई है, ज्यादा तर Reliance, TCS, ये HDFC, ये stocks भागे हैं, तो निफ्टी उपर आ गई है, बट ब्रादर market, जो small cap या mid cap stocks हैं, वो actually January से लेके आज तक नीचे है, mid cap index 10-12% नीचे है, small cap indices 18-20% नीचे है, तो mutual fund की जो NAVs हैं, वो काफी आज गिरी हुई है, तो ये एक opportunity होती है एक निवेशक के लिए, for example, जैसे हमने Franklin Smaller Companies की बात की, वो इस साल 14-15% उसकी NAV गिर गई है, तो आपको उसका फाइदा उठा के अच्छे schemes को गिरे हुए prices, NAVs जो गिरी हुई prices है, 10-15% से, उनको खरीद के अपना portfolio बिल्ड करना चाहिए, और इस opportunity को capitalized करना चाहिए, broader markets have not gone to the peak, Swati. Very quickly, किन equity funds में और निवेश करने की ज़रुत है, आपके picks कौन से होंगे? Birla Sun Life Equity एक अच्छा pick है, Large Cap category में, Large Cap category में आप Reliance Large Cap देख सकते है, Mirai Asset India Equity scheme एक अच्छा scheme होगा, Large Cap category में, Mid Cap में HDFC Mid Cap Opportunities, Candra Rebeco, Franklin Prima Funds, Small Cap में HDFC Small Cap Franklin Smaller Companies Funds, could be good funds to pick. और Debt Funds में आपके कोई pick? Yes, Debt Funds में आप Access Credit Risk Funds pick कर सकते हैं, Reliance Credit Risk Funds, ये दोनों फ़ण्स बहुत अच्छे फण्स हैं, और ये बहुत सीमित रखते हैं, अपने रिस्क को अच्छी तरह मैनेज करते हैं, और 1.5% एक्स्ट्रा देने की शम्ता रखते हैं, दूसरे Debt Funds के मुकाबले. All right, thank you so much, फिरोज हमाई साथ आज मानी गुरू के इस एपिसोर में जुड़ने के लिए, तो मार्केट के उतार चड़ाव में, जब मार्केट रिकॉर्ड उचाई पर होता है, या गिरावट की तरफ होता है, आपको समझदारी से काम लेने की जरूरत है, क्या करना है, क्या